आदाब and welcome to another episode of Eham Baat। मैं हूं Yusra Hussain, आप देख रहे हैं News18 Jammu Kashmir Ladakh Himachal। आज की अहम बात में एक ऐसी बात होने जा रही है जिसको लेकर के Kashmir में हमने बहुत सारे इंसिडेंट्स देखे, परेशानियां भी देखी और ट्रेजेडीज भी देखी। हम बात कर रहे हैं फायर इंसिडेंट्स की। सो इसी सिलसिले में आज शो पे मेरे साथ हैं Aaqib Husain Mir, जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर हैं fire and emergency services Kashmir के। Sir, welcome to the show. सबसे पहला सवाल मेरा आप ये बताइए कि पिछले दस सालों में डिपार्टमेंट ने अपने आप में क्या अपग्रेडेशन लाई है, डिपार्टमेंट कैसे अपग्रेड हुआ है?
Thank you very much for having me on the show. अगर हम डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो डिपार्टमेंट uh, uh, पहले से ही जो हमारे पास इक्विपमेंट्स थे हमने काफ़ी ज़्यादा उनको अपग्रेड किया है।
हम्म
uh, कुछ इक्विपमेंट जो है वो हमें स्मार्ट सिटी के थ्रू भी मिले हैं, कुछ वर्ल्ड बैंक के थ्रू भी मिले हैं। तो जैसा कि जो top of the line fire and emergency services है थ्रू आउट the world, तो उस चीज़ को देखते हुए हमने भी अपने डिपार्टमेंट को कंटिन्यूसली अपग्रेड किया है with regard to machinery man power.
hmm Okay okay. आपको लगता है आपका डिपार्टमेंट जो है वो वेल इक्विप्ड है या अभी आ, काफी इंप्रूवमेंट की जरूरत है?
देखिए, there is always scope for improvement.
जी
अभी जैसे हमारे डिपार्टमेंट अगर देखेंगे तो इक्विपमेंट्स जैसे फॉरेन कंट्रीज़ में या जो हमारे बाकी रियासतों में जैसे इक्विपमेंट्स हैं, तो we are equipped with all those sorts of machineries.
जी
लेकिन जैसे कंटिन्यूसली एवोल्यूशन आता है डिपार्टमेंट में, so we are always ready for that.
जी बिल्कुल हम्म
तो इंशाल्लाह जहाँ जहाँ पे भी there will be scope for improvement, तो वहाँ पे हम इम्प्रूवमेंट करेंगे।
करेंगे। अच्छा, इतने ज्यादा फायर इंसिडेंट्स विंटर्स में क्यों होते हैं, इसकी क्या वजह है, इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए।
इसका जो बेसिक अगर हम रूट कॉज देखेंगे तो जो Kashmir है it's a different part from the rest of the states. यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सर्दी रहती है विंटर सीजन में और उनकी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा हीटिंग गैजेट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं विंटर सीज़न में।
इस्तेमाल कर जी
और हमें जब भी कोई गैजेट बाज़ार से ख़रीदते हैं तो हमें उनके साथ जो डूज एंड डोंट्स है, सेफ्टी प्रिकॉशंस है, उनके मैनुअल्स पढ़ने की ज़रूरत है।
हम्म
लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम ये हीटिंग गैजेट्स तो यूज़ करते हैं, लेकिन कई बार हमारी नेग्लिजेंस, हमारी लापरवाही की वजह से ही इन हीटिंग गैजेट्स में ऐसी सिचुएशंस पैदा होती है जहां पे आग की वारदात नमूदार होती है।
जी।
लेकिन इससे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे स्ट्रक्चर्स यहाँ पे Kashmir में बनते हैं वो भी डिफरेंट है from the rest of the states. यहाँ पे बेशक हम कंक्रीट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, लेकिन लकड़ी भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है।
लेकिन वुडन स्ट्रक्चर्स बहुत
जैसे आप देखेंगे हमारा जो ख़त्मबंद का काफ़ी यूज़ होता है, वॉल पैनलिंग का यूज़ होता है, वुडन फ्लोरिंग होती है, तो हमारे स्ट्रक्चर्स जो है they are already vulnerable from the fire point of view.
जी बिल्कुल Correct,
तो इन गैजेट्स में जब कहीं पे लापरवाही होती है तो जो स्ट्रक्चर्स है वो ऑलरेडी ससेप्टेबल टू फायर्स है, तो वहां पे आग की वारदातें नमूदार होती है। So that is the basic reason of fire.
नमूदार हो जाते हैं, basic Reason. उसके अलावा आ, क्या आ, हम ये कह सकते हैं कि जितने भी अप्लायंसेज हैं, जितने भी गैजेट्स हैं, they the main cause और the root cause Fire incidents in Kashmir in winter during?
देखिए, सबसे ज़्यादा जो फायर इंसिडेंट्स हमने देखे हैं वो नेग्लिजेंस की वजह से ही होते हैं। लगभग अगर हम देखेंगे negligence with regard to not following the proper dos and don'ts and safety precautions.
किस तरह की negligence?
अगर हम Kashmir में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ देखेंगे, यहाँ पे जैसे विंटर में काफ़ी ज़्यादा सर्दी रहती है और जो हमारी इलेक्ट्रिकल वायर्स है वो काफ़ी लो वोल्टेज कैरी करती है।
बिल्कुल।
तो लो वोल्टेज कैरी करने के के साथ साथ उनको काफ़ी हाई करंट कैरी करनी पड़ती है, which is beyond the carrying capacity of the wire. तो उस वजह से भी जो हमारी वायर्स है वो काफ़ी हीट अप हो जाती है और उस वजह से भी फायर इंसिडेंट्स है वो नमूदार होती है।
जी, नमूदार हो।
तो लोगों से भी वहाँ पे रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आप कंटिन्यूसली अपने जो वायरिंग है उनका इलेक्ट्रिकल ऑडिट कराएं। आप ये चेक करें कि आपकी जो वायरिंग है जो 20-30 साल पहले लगी है, क्या हमने उसको चेक किया है कि कहीं पे इंसुलेशन ब्रेक तो नहीं हुई है, या क्या वो वायरिंग सफिशिएंट है तो जो आपका लोड है घर पे उस हिसाब से क्या वो प्रॉपर है।
बिल्कुल।
क्योंकि हमने लगभग देखा है 90% ऑफ the fire incidents जो है वो शॉर्ट सर्किट के कारण ही होते हैं।
जी हाँ।
तो वहाँ पे भी हमें चाहिए कि जो हमारे पास इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स है या खासकर जो वायरिंग है, हम उसको चेक करें कि क्या उसकी इंसुलेशन वगैरह प्रॉपर है।
तो इसका यही एक इलाज है कि हमें इलेक्ट्रिसिटी, हमारे जो वायर्स हैं उनका ऑडिट करवाना चाहिए, उन्हें चेक करवाना चाहिए। और अगर ऐसा होता है कि बहुत अरसा हो गया उन, उन, उन तारों को लगे हुए, जैसे मकान पुराना है, घर पुराना है और काफ़ी पहले वो वायरिंग हो चुकी होती है, तो कितने साल बाद उसको ऑडिट कराना चाहिए या what is the time gap कि कि now it's due, कि अब इस साल हमें या इतने साल हो गए और हमें ये जो वायरिंग है इसे दोबारा चेक करवाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इसका कोई प्रॉपर टाइम फ्रेम नहीं है, लेकिन जब आपने जैसे नई वायरिंग लगाई है, आपने उसको चेक किया है कि आईएसआई मार्क्ड है, तो पहले आप 4-5 साल तक आपको चेक करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है।
हम्म
लेकिन जब आपको पता है कि इसको काफ़ी टाइम हुआ है इंस्टॉल किए हुए, तो आपको रेगुलरली फिर चेक करने की ज़रूरत है।
राइट, तो there is no
So so the situation will demand कि आपको कि, कितने टाइम पीरियड में इसको कंटिन्यूसली चेक करना है।
करेक्ट। अच्छा, फायर गैप्स के बारे में बताइए, कितना इंपॉर्टेंट है शहर ख़ास में, डाउनटाउन एरियाज में जहाँ के मकान बिल्कुल पास पास है, फायर गैप्स अब आजकल तो खैर I don't know, वो फायर गैप्स पे भी बड़ा वो हो जाता है कि रखें नहीं रखें, लेकिन it's very important specially हमारे शहर में। What do you have to say about that?
जैसे आपको पता है कि डाउनटाउन में कहीं पे भी फायर इंसिडेंट होता है तो सारे लोग पैनिक हो जाते हैं, because वहाँ पे ये पता होती है कि अगर खुदा न ख्वास्ता कहीं पे आग लगी है तो it will easily spread to the surrounding structures because of the lack of the fire gap that they maintain.
Correct, congested है डाउनटाउन।
तो उसका रीज़न भी है कि वहाँ पे चूँकि ज़मीन अब ख़त्म हो रही है, लोग मकानात बना रहे हैं, तो उनके पास उतनी लैंड अवेलेबिलिटी भी नहीं है कि वो फायर फायर गैप रख सके।
जी, रख सकें।
तो आइडियली कम से कम पंद्रह मीटर का जो सेटबैक है वो एज पर द स्टैंडर्ड होता है। मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी लोगों से, खासकर जो डाउनटाउन एरियाज में मकान बना रहे हैं, कि अगर आप फायर गैप नहीं रख पा रहे हैं, क्योंकि हमने ज़्यादातर देखा है जो आग है वो ईजिली स्प्रेड तब होती है क्योंकि हमारा जो ट्रस है छत के, तो वहाँ क्योंकि वो लकड़ी के होते हैं तो तो दैट बिकम्स अ मीडियम जहाँ से फायर फिर दूसरे ट्रस में शिफ्ट होती है और अकॉर्डिंगली वो पाँच छः सात आठ मकान कंटिन्यूसली इन्वॉल्व होते हैं।
जी, जी बिल्कुल।
तो लोगों से गुजारिश है कि जब भी आप मकान बनाएं तो बीच में बीच का जो वॉल है उसको हम बोलते हैं फायर सेपरेशन वॉल।
जी।
तो वो कंसेप्ट हमारे पास होना चाहिए।
होना चाहिए।
एक फायर सेपरेशन वॉल आप दें, जैसे आपके
क्या होनी चाहिए इस फायर सेपरेशन वॉल की की की, की डायमेंशंस क्या होने चाहिए?
मिनिमम इसके ट्वेंटी फोर इंचेस के होने चाहिए, कि कम से कम दो फीट का होना चाहिए।
होने चाहिए, दो फीट का होना
And it should start right from the foundation to the roof level. और रूफ लेवल पे जहाँ पे हमारा वुडन ट्रस है वहां पे इसको थोड़ा एक्सटेंड करना है, मिनिमम एक मीटर का।
चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऐसा देखा नहीं गया है कि यहाँ पे ऐसा बनाते नहीं है।
ना ना, because there is there is not a concept of fire resistance, because generally हमें पता है कि uh, जो हमारे आजकल के मकानात है कंपेयर टू ओल्ड टाइम्स, पुराने ज़मानों में आपने सुना होगा कि डाउनटाउन में दस पंद्रह मकान इन्वॉल्व हो जाते थे।
hmm करेक्ट।
उसका रीज़न ये था कि उस टाइम पे पूरा लकड़ी का इस्तेमाल होता था, जो स्लैब वगैरह थी वो भी लकड़ी की होती थी।
जी।
So it became easier for fire to spread vertically and horizontally also.
spread
Nowadays हम we are blessed with concrete materials, तो वहाँ पे स्लैब का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, तो स्लैब का एक फायर रेजिस्टेंस होता है।
यूज होता है,
सो, अभी हम हमारे पास जैसे जो फ्लोर इन्वॉल्व हो गया तो वही फ्लोर जनरली इन्वॉल्व होता है जब तक कि फायर सर्विस फायर पे कंट्रोल करता है।
बॉल कंट्रोल ना करें।
लेकिन जो लूप होल हमारे पास है वो वही है जो हमारे पास वुडन ट्रस है, तो वहां से आग स्प्रेड हो सकती है।
ओके। हम्म
तो लोगों को जैसे मैंने भी पहले भी कहा कि फायर सेपरेशन वॉल देने की जरूरत है जहां पे वो फायर गैप्स मेंटेन नहीं कर सकेंगे।
वॉल
तो उससे क्या होगा कि fire will remain localized within the involved property.
Involve, right. अच्छा, अ, ये अवेयरनेस की बात है, ये बात मैंने भी ऑनेस्टली पहली बार सुनी है। So I think there is a lack of awareness. जैसे ऑफिसेज में भी हर हर आप ऑफिस में देखेंगे फायर एक्सटिंग्विशर्स लगे थे होते, लेकिन लोगों को पता नहीं होता अगर in in case of an emergency उसे इस्तेमाल कैसे करें। तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप? How how are you spreading awareness कि कैसे आप अगर एक स्मॉल टाइम इंसिडेंट हुआ, कोई छोटी सी आग कहीं पे देखी तो कैसे उसको खुद ही कंट्रोल किया जा सकता है?
एक टूल है हमारे पास जिससे हम या तो फायर इंसिडेंट्स को कम कर सकते हैं या जो फायर इंसिडेंट के बाद जो पोस्ट फायर इंसिडेंट मेजर्स हैं, जब हम we are trying to minimize the damage of life and property, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट टूल जो है वो है फायर अवेयरनेस प्रोग्राम।
प्रोग्राम।
लोग लोगों में अवेयरनेस बढ़ाना with regard to fire safety.
जी।
तो हमने देखा है कि हमारे जो डायरेक्टर है श्री आलोक कुमार सर, उन्होंने पिछले साल से जब से डिपार्टमेंट ज्वाइन किया था तो उनका फोकस यही रहा है। उन्होंने कैंपेन भी लॉन्च किया कि we should increase the frequency of fire awareness programs. हज़ारों की तादाद में हमने फायर अवेयरनेस प्रोग्राम्स कराए हैं और काफ़ी सारे अभी भी पाइपलाइंस में हैं। मुद्दा और मकसद यही रहता है कि लोगों तक एक बात पहुंचाना कि with regard to fire safety, जैसे फायर प्रिवेंशन में आपको क्या करना है, because there are some safety measures, अगर वो लोग फॉलो करेंगे तो मुझे लगता है फायर इंसिडेंट्स will reduce.
बिल्कुल।
Second thing is life safety. खुदा न ख्वास्ता कहीं पे आग लगती है और एग्जिट्स आर वेरी स्मॉल, तो वहाँ पे लोग फंस सकते हैं, they will get trapped, और हमें पता है कि life is more important than property, तो उसका भी कंसेप्ट नहीं है।
Important than property.
या इसी तरह फायर प्रोटेक्शन मेजर, जैसे हम एक्सटिंग्विशर्स रखते हैं, होज रील होज रखते हैं, सो ये सारी चीज़ें लोगों को बताना, और ख़ासकर जो कॉमन हाउस होल्ड फायर्स है, जैसे एलपीजी के कारण जो होते हैं या इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट के कारण होते हैं, तो या बेसिक एक्सटिंग्विशर उसको चलाना कैसे, ये सारी चीज़ें हम अवेयरनेस प्रोग्राम्स में कवर करते हैं और उसके रिजल्ट्स भी हमने अच्छे देखे हैं। कई बार जैसे शॉपिंग मॉल, जैसे आ, सारा सिटी मॉल के पास वहाँ पे आग लगी थी, या औकाफ बिल्डिंग जो कि सरीबल में है वहाँ पे आग लगी थी, या मेंटल हॉस्पिटल, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जहाँ पे हमने इन अवेयरनेस प्रोग्राम से जो बेनिफिट्स हैं वो देखे।
जी। हम्म।
वहाँ पे उन्होंने हमें इतला दी कि आग लगी हुई है, तो जो ही हम स्पॉट पे पहुंचे तो उन्होंने हमारे आने से पहले ही फायर को कंट्रोल किया था, because they had participated in the awareness programs.
कंट्रोल कर दिया। अच्छा, ये जो कोड होता है स्प्रिंकलर्स का जो ऑफिस में लगा होता है, इसके बारे में कुछ बताइए, क्योंकि लगे तो हर जगह होते हैं बट फिर कभी अक्सर देखा जाता है कि वो काम नहीं करते, इस्तेमाल नहीं होता है उनका, तो उसके बारे में बताइए।
देखिए, खाली इसमें स्प्रिंकलर सिस्टम नहीं होता है, it's a complete inbuilt fire fighting system, और based on the occupancy, based on number of stories, based on the size of the building, based on the complexity of the building, तो हम रिकमेंडेशंस पास ऑन करते हैं कि आपके पास क्या इनबिल्ट फायर फाइटिंग सिस्टम में होना चाहिए।
हम्म। ओके।
जैसे एक्सटिंग्विशर आपके पास होना चाहिए या नहीं, या इसी तरह होज रील होना चाहिए या नहीं, या इसी तरह sprinkler system, automatic fire detection alarm system, या इसी तरह और भी जो भी फायर फाइटिंग सिस्टम्स है, तो ये बेस्ड ऑन जो आपका फायर ऑडिट होता है उसके हिसाब से ही हम उनको रिकमेंडेशंस देते हैं।
हम्म। देख।
काफ़ी सारी एस्टेब्लिशमेंट्स में ये सारे सिस्टम्स लगे हैं, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको खाली लगा के डेकोरेट नहीं करना है, then you should be able to use it.
हम्म। बिल्कुल। Use it.
लोगों से यही गुजारिश रहेगी कि you should know how to use these equipments. हमने कई बार देखा है लोगों के पास लगे हैं, लेकिन अगर आग की वारदात होगी तो उनको चलाना नहीं आता।
हम्म। हम्म।
तो फायर अवेयरनेस प्रोग्राम्स में में ही हम ये चीज़ें भी कवर करते हैं, जहाँ पे भी जैसे फायर सेफ्टी मेजर्स इंस्टॉल किए गए होते हैं तो हम उनको ये ट्रेनिंग भी देते हैं कि आप इन इक्विपमेंट्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं in in case of emergency.
यूज कर सकते हैं Emergency. अच्छा, ये तो कमर्शियल बिल्डिंग्स की बात हुई कि किस तरीके से वहाँ पे द ऑफिस और any commercial building should be equipped ऐसी किसी भी सिचुएशन के लिए। क्या घरों के लिए भी ऐसा कोई सिस्टम होता है और जो कि जो कि जो कि बाय नॉर्म घरों में लगा होना चाहिए?
देखिए करंटली देखिए अगर हम नेशनल बिल्डिंग कोड हमारा है part four fire and life safety, तो उसमें कोई भी ऑक्यूपेंसी हो, be it residential, educational, institutional, business, mercantile, hazardous, उसमें सारी ऑक्यूपेंसीज कवर है।
जी। हम्म।
और हर किसी ऑक्यूपेंसी के के लिए based on its complexity, based on its size, वहाँ पे फायर प्रोटेक्शन मेजर्स रिकमेंडेड है कि आपको मिनिमम क्या चीज़ें इंस्टॉल करनी है, और उन्हीं बेसिस पे हम एनओसी भी प्रोवाइड करते हैं एज अ डिपार्टमेंट।
हम्म। हम्म।
लोगों को चाहिए कि जो फायर प्रोटेक्शन मेजर्स जो एनबीसी में दिए हैं उनको फॉलो करें। अब रहा सवाल जैसे हमारे जो रेजिडेंशियल स्ट्रक्चर्स हैं, एज सच उनको एनओसी की जरूरत नहीं पड़ती।
जी।
जो कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, because उनको फायर एनओसी चाहिए होती है फॉर इट्स रजिस्ट्रेशन पर्पज, तो उनको पता होती है कि हमें क्या चीज़ें लगवाने की ज़रूरत है।
इसलिए वो इंस्टॉल करवा देते हैं।
लेकिन हम आ, लोगों से भी गुजारिश करते हैं कि वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, तो हम उनको वो वो चीज़ें भी बताएंगे और जो ट्रेनिंग भी देनी होगी, Fire and Emergency Department is always ready to provide that training.
but ऐसा कोई है क्या जो नॉर्मली जो रिकमेंड होता है रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स में, जहाँ नॉर्मल जो हाउस हाउस होल्ड्स हैं, वहाँ उसके लिए कौन सा इक्विपमेंट होता है जो लगना चाहिए?
बिल्कुल। जनरली हम उसके लिए एक तो फायर एक्सटिंग्विशर्स, और फायर एक्सटिंग्विशर्स में भी नंबर ऑफ टाइप्स होते हैं based on the class of fire.
अच्छा,
Generally kitchen में हम wet chemical F type extinguisher, क्योंकि वहाँ तेल की आग होती है, या इसी तरह जैसे क्लास ए बी सी में हम generally solid, liquid and gas fire, तो जनरली ए बी सी टाइप जो हमारा ऑलराउंड एक्सटिंग्विशर है वो वहाँ पे होना चाहिए कॉरिडोर्स में।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
या इसी तरह एक्सटिंग्विशर को अगर हम छोड़ेंगे तो उसके बाद जैसे होज रील, अगर बेसिक होज रील फैसिलिटी हम फ्लोर वाइज देंगे, जहां जिसको वाटर सप्लाई जो है एक टेरेस टैंक से मिलती है by using the booster pump, तो अगर खाली इन दो चीज़ों का ध्यान रखा जाए और हमारे जो खासकर एग्जिट्स है, हम जनरली एग्जिट्स पे ध्यान नहीं देते।
हम्म जी जी। हम्म
Exits are very important from life safety point of view.
हम्म
हमारे पास ऑल्टरनेटिव एग्जिट्स भी होने चाहिए। खुदा ना ख्वास्ता कोई तीसरी मंजिल में है, उसको नीचे आना है, he will use the staircase, लेकिन अगर स्टेयर केस एक है and that is involved in fire, तो वो कहाँ से बाहर निकलेंगे?
होने चाहिए तो कैसे?
So they will get trapped.
hmm hmm
तो लोगों को चाहिए they should have a provision of alternative staircase, और खासकर जो स्टेयर केस है उसमें बिल्कुल लकड़ी का इस्तेमाल ना करें।
स्टेयर। यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा break. On the other side of the show बातचीत जारी रहेगी। मेरे साथ है Assistant Director Fire and Emergency Services Aaqib Husain Mir साहब।
New and
Welcome back. मेरा अगला सवाल आपसे, are there any specific tips, क्योंकि अब तो ऐसा नहीं है कि यहाँ लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे वुड का, वो तो कर, करेंगे और होता भी आ रहा है। So how what are the tips जो आपकी तरफ से आएंगे जो जो थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए residential, commercial, specially when they are using, जब वो वुड का इस्तेमाल हो रहा।
देखिए, अगर हम स्टैंडर्ड्स पे जाएंगे तो उसके हिसाब से हमें नॉन कंबस्टेबल मटेरियल्स का ही यूज़ करना है। सो हमारा फोकस वही रहता है।
हम्म
लेकिन यहाँ पे Kashmir में हम देखते हैं जनरली लकड़ी का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है।
काफी इस्तेमाल रहता है।
अगर हम दरवाजे और खिड़कियों की बात करेंगे तो उसमें काफ़ी अच्छे ऑल्टरनेटिव्स भी आए हैं, जो fire resistant doors and window, जिनको हम यूपीवीसी भी बोलते हैं, अनप्लास्टिसाइज्ड पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो वहाँ पे वो यूज़ कर सकते हैं यूपीवीसी जो करंटली मार्केट में अवेलेबल है।
हम्म correct, बिल्कुल। हम्म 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 अवेलेबल है,
They are more in comparison जो जो हमारे पास वुडन वुडन बेस्ड होते हैं।
करेक्ट।
फर्नीचर में मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि वहाँ पे भी एक ऑल्टरनेटिव है कि अगर हमारे पास ऐसी लकड़ी है जहाँ जो इस्तेमाल होती है तो वहाँ पे फायर रिटार्डेंट पेंट जो होता है वो हम उस पर कर सकते हैं। फायर रिटार्डेंट पेंट में क्या होता है कि उसकी वजह से उस स्ट्रक्चर की फायर रेजिस्टेंस बढ़ती है।
हम्म
तो कुछ कंपनीज क्लेम करती है एक घंटे की, दो घंटे की, तीन घंटे की, तो कम से कम वो टेस्टिंग लैब कंडीशंस में वो चेक की जाती है, लेकिन कम से कम उसमें 30-40 मिनट का फायर रेजिस्टेंस तो होगा, and that is very much enough.
चेकिंग। अच्छा, अ, हम अ, बात करेंगे कुकिंग गैस की, एलपीजी की, जो अक्सर देखा जाता है, which also becomes a cause of fire. उसके बारे में क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स हमें लेने चाहिए? क्या नॉब बंद कर देना इनफ है या गैस सिलेंडर को हमेशा घर से बाहर रखना चाहिए? मतलब उसका एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि वो मकान से बाहर होना चाहिए या फिर उसकी ज़रूरत नहीं है? क्या कहेंगे आप उस उसके बारे में?
देखिए, सबसे जो हैजार्डस पॉइंट है घर के अंदर वो किचन ही है, जहाँ पे क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे वहाँ पे कुकिंग करते हैं विद, और हम ज़्यादातर या तो इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड गैजेट्स यूज़ करते हैं या तो एलपीजी का यूज़ करते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म।
तो खासकर एलपीजी के कारण ही हमने काफ़ी ज़्यादा फायर इंसिडेंट्स देखे हैं।
देखें।
तो वहाँ पे भी मैं बताना चाहूँगा कि जो हमारे जो एलपीजी सिलेंडर्स हैं उनको हमें घर के अंदर स्टोर नहीं करना चाहिए, तो हमें उससे परहेज करना चाहिए।
हम्म।
We should ideally store them in the open, जहाँ पे एक वेंटिलेशन हो।
open.
अगर खुदा न खास्ता वहाँ पे लीक होती है, it will diffuse into the atmosphere rather than getting accumulated inside a room and resulting in the explosion.
hmm. inside Explosion.
और थ्रू अ प्रॉपर जो पाइपिंग है उसको इंट्रोड्यूस करें into the into the kitchen, so that will be one of the safety measures.
ji.
और दूसरी चीज़ है वहाँ पे एक एक्सटिंग्विशर जो है वो अपने पास हैंडी रखे और उसको चलाना भी सीखे।
मेजर्स
और खासकर ये फीमेल जो है हमारी, उनको उनको सीखना है, क्योंकि जो हमारे जो Mail हजरात हैं वो घर से बाहर जाते हैं, so only the female will be there जो वहाँ पे फर्स्ट रिस्पॉन्डर होंगे।
फोक जो है, जी हाँ, they handle the kitchen. जी बिल्कुल।
तो अगर वो उनको पता होगी कि हमें ये एक्सटिंग्विशर कैसे यूज़ करना है या एलपीजी फायर को कैसे कंट्रोल करना है, I think most of the emergencies will be averted.
Right. अच्छा, मेरा आखिरी सवाल आपसे रहेगा, अ, जब कभी कोई इंसिडेंट हो जाता है और we need to call fire and emergency department, तो सबसे पहला स्टेप क्या रहता है? What is the correct way? Because उस उस वक्त पैनिक में समझ में नहीं आता, कईयों के पास नंबर भी नहीं होता है और वो वो जो वो जो कुछ मिनट होते हैं पहले वो बड़े क्रूशल होते हैं। So please tell us what is the correct way, what is the proper way to reach out to your department ताकि वो जल्द से जल्द without wasting any time, even a minute is crucial, तो कैसे वो आप आप तक पहुंचे और क्या करना चाहिए पहले? इसका एक प्रॉपर सेटअप होगा, उसका एक प्रॉपर प्रोटोकॉल होगा, उसके बारे में हमें बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल, it's very important to know what to do in case of fire breaks out.
जी।
तो जनरली हमने देखा है कि आग से उतना डैमेज नहीं होता है जितना लैक ऑफ प्लानिंग से होता है।
जी।
तो लोगों को पता नहीं होती है कि हमें पहले क्या करना है, हमें फायर सर्विस को कॉल करना है, हमें किसी को बाहर निकालना है या हमें खुद फायर फाइटिंग करनी है।
बाहर निकालना है, बिल्कुल।
सो इसका एक प्रॉपर जो हम फायर ड्रिल में सिखाते हैं कि सबसे पहले you should always alert the occupants.
बिल्कुल। जी।
तो वहाँ पे सबसे पहले आपके पास अलार्म सिस्टम होगा या जो आप मैनुअली भी मतलब चिल्ला चिल्ला के बोल सकते हैं आग है आग है, ताकि जो भी अंदर फंसा हुआ है वो बाहर आ सके।
ओके। बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। बाहर निकल आ सकते,
दूसरी चीज़ है कि आपके जितने भी इलेक्ट्रिक सप्लाई जो उस बिल्डिंग के अंदर जो इन्वॉल्व हो चुकी है फायर में, तो उसको उसको ट्रिप ऑफ करें और साथ ही साथ फायर सर्विस को इतला देंगे।
उसे बंद कर देना,
जितना जल्दी आप फायर सर्विस को इन्फॉर्म देंगे, क्योंकि उनका भी एक डिस्टेंस कंस्ट्रेंट रहता है, उनको किसी डिस्टेंस के तहत वहां आना है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिए, जितना जल्दी हम उनको बताएंगे उतना जल्दी वो स्पॉट पे पहुंचेंगे।
एब्सोल्युटली आना है, हम्म,
और तीसरी चीज़ है कि अगर कोई कहीं पे फंसा हुआ है, आपको पता है कि कोई जैसे डिसेबल्ड है या बच्चा है कि जो खुद से बाहर तो नहीं आएंगे, तो उनको रेस्क्यू करने में हेल्प करेंगे। और लास्ट में you should attempt fire fighting.
फायर फाइटिंग
तो हम जनरली लाइफ सेफ्टी को फर्स्ट प्रायोरिटी रखते हैं।
हम्म
हमें सबसे पहले अपनी जान का ख्याल रखना है, बाद में हमें देखना है कि हमारी प्रॉपर्टी इन्वॉल्व हो रही है, और उसके लिए आपको फायर एक्सटिंग्विशर हैंडी रखना है अपने घर के पास। तो अगर आपको फायर एक्सटिंग्विशर चलाना नहीं आता, जैसे मैंने पहले भी कहा, आप फायर सर्विस को कांटेक्ट कर करके हम हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं।
ले सकते हैं। अच्छा, क्या है फायर सर्विसेज का जो नंबर है वो जो सबके फोन में सेव्ड होना चाहिए?
तो 101 जो हमारा टोल फ्री नंबर है, तो हमारा एक प्रॉपर एक कंट्रोल रूम होता है जहाँ पे ऑपरेटर्स होते हैं जो कंटिन्यूअसली ये देखते हैं कि हाँ, उनको जब कॉल आती है तो उनको कौन से स्टेशंस मोबिलाइज करते हैं करने हैं जो कि फायर साइट से बिल्कुल नज़दीक है।
बिल्कुल। हम्म
तो लोगों से यही गुजारिश रहेगी कि आप 101 जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो हैंडी रखें, और साथ साथ जो आपका नियरेस्ट फायर स्टेशन है, उन हमारे काफ़ी सारे फायर स्टेशन है सिटी में, 29 इन नंबर जो खाली श्रीनगर जोन में है, तो आपको उनका कंटैक्ट नंबर रखना है, खासकर जो आपके नज़दीकी फायर स्टेशन हैं, ताकि खुदा न खास्ता अगर ऐसी इमरजेंसी होती है वो डायरेक्टली उनको कॉल करेंगे तो उतना जल्दी वो वहां से निकलेंगे।
जी जी हाँ,
बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्योंकि हमारा एक्शन जो है वो गोल्डन, जो इनिशियल दो से पांच मिनट होते हैं, we call it golden period.
निकलेंगे और उतनी जल्दी आपका जो इंसिडेंट है वो करेक्ट।
उस टाइम पीरियड में अगर हम स्पॉट पे पहुंचे, हमने हमारे फायर पंप्स इंस्टॉल हुए और हमारी होज जो है that that goes into the seat of fire, so I think we can limit the loss of life to maximum extent.
अच्छा, जब आप कभी कोई किसी ऐसे एरिया में देखते हैं आग लगी है जहाँ गाड़ी का अंदर पहुंचना मुश्किल होता है, तो कैसे टैकल करते हैं आप वो सिचुएशन?
ऐसे सिचुएशन जनरली डाउनटाउन एरियाज में होती है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा congestion, lanes are very narrow.
करेक्ट। जी।
एक तो दिक्कत पेश आती है, कोई रॉन्ग पार्किंग की शक्ल में गाड़ी खड़ी कर लेता है, तो वहाँ पे भी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप प्लीज़ अपनी गाड़ियाँ जो हैं उनके लिए पार्किंग स्लॉट्स आइडेंटिफाई करें।
हम्म हम्म
वहाँ पे जब आप गाड़ियाँ खड़ी रखते हैं, क्योंकि रोड्स ऑलरेडी बहुत नैरो है, तो वहाँ पे हमारी गाड़ी स्पॉट पे पहुँच नहीं पाती। उस केस में हम हमारा यही मोटिव रहता है कि हम रिले सिस्टम के थ्रू फायर फाइटिंग अटेम्प्ट करते हैं। रिले सिस्टम का मतलब है कि जैसे जो फायर टेंडर पहले स्पॉट पे पहुंचा, वहां से हमारे फायर होज आगे जाते हैं और जहां पे फिर ब्रांच लगती है।
अटेंड हम्म जी बिल्कुल
सो, हम दो तीन होज जो 30 मीटर्स के होते हैं वो इंटरकनेक्ट कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, लेकिन हम ज्यादा भी नहीं कर सकते because there will be a drop of pressure, फिर उतना प्रेशर एडिकेट नहीं होगा फायर फाइटिंग के लिए।
कर सकते हैं। हम्म हम्म फायर फाइटिंग।
तो फिर जो बाकी गाड़ियां आती है वो फीड देते हैं पहली गाड़ी को, so that there is no drop in operation, मतलब जो ऑपरेशन है वो स्ट्रीम लाइन रहे।
अच्छा, ऑपरेशन
तो उसके बाद जो तीसरी गाड़ी आती है वो सेकंड गाड़ी को फीड करती है।
फीड करती
और आइडियली हमारा जो फायर फाइटिंग है वो तब तक कंप्लीट नहीं होता जब तक कि हमारा एक ओपन वाटर सोर्स पे हमारा फायर पंप इंस्टॉल नहीं होगा, क्योंकि गाड़ियों में हमेशा एक लिमिटेड कैपेसिटी ऑफ वाटर होती है। जनरली साढ़े सात हज़ार जो है, साढ़े सात हज़ार लीटर, ये हमारी सबसे बड़ा फायर टेंडर जो है उसके पास कैपेसिटी होती है और उसका डिस्चार्ज रेट भी काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, लगभग तेईस सौ लीटर पर मिनट के आसपास।
जी।
इसका मतलब है कि एक मिनट में आपके ट्वेंटी थ्री हंड्रेड लीटर्स डिस्चार्ज होते हैं और साढ़े सात हज़ार लीटर को डिस्चार्ज होने में अगर उस हिसाब से जाएंगे तो दो तीन मिनट ही निकलेंगे।
हम्म
So it's again a first aid, it gives us time to install the fire pumps at the source of water.
हम्म
तो जब हमारे पास एक रनिंग वाटर सप्लाई मिलती है, only then we can attempt fire fighting for longer periods of time.
Longer period. Can we address this problem? इसको इस, इस प्रॉब्लम को कैसे एड्रेस किया जा सकता है?
इस, इसको एड्रेस ऐसे नहीं किया जा सकता क्योंकि जैसे सिटी में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे हमारे पास फायर हाइड्रेंट्स है, जैसे कहीं पे हमारे पास वाटर सोर्स नहीं है नियर बाय, क्योंकि हमारा मेन सोर्स जो सिटी में है that is Jhelum river, लेकिन हमारे पास वहाँ पे भी फायर हाइड्रेंट्स है, जगह जगह पे लगे हैं जहाँ पे कंजेस्टेड लेन्स हैं, तो हम उनको उनको भी यूज़ करते हैं।
जी। हम्म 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 हम्म
लेकिन कई बार हमने देखा है कि उनमें भी वाटर प्रेशर काफ़ी कम होता है, because जनरली जो हमारे हाइड्रेंट्स है वो पीएचई लाइंस पे हैं पे हैं जहाँ पे हमारे ऑलरेडी डोमेस्टिक कनेक्शंस हैं।
करते हैं, कम रहता है। हम्म कनेक्शन
तो जब डोमेस्टिक कनेक्शंस बढ़ जाते हैं किसी एरिया में तो इन इन फायर हाइड्रेंट्स में पानी का प्रेशर उतना अच्छा खासा नहीं होता है।
प्रेशर नहीं रहता है।
एंड there is a उसको हम ठीक कर सकते हैं कि अगर पीएचई डिपार्टमेंट उस पर काम करेगा, because they have to provide water supply to us, तो उनको एक डेडिकेटेड लाइन जैसे यूरोपियन कंट्रीज में होती है, it is red in colour, तो उस लाइन पे ऐसा कोई डोमेस्टिक कनेक्शन नहीं होता है।
करेक्ट। जी हाँ। हम्म
और अगर हम उसी पे फायर हाइड्रेंट को इंस्टॉल करेंगे सो वो ट्वेंटी फोर सेवन चार्जड रहेगी, और जो लोगों की अक्सर शिकायत होती है इसमें पानी नहीं है, वो तो मुझे लगता है कि वो वैसे ही हम एड्रेस कर पाएंगे।
हम्म एड्रेस कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके बहुत कुछ जानने को मिला और बात करके बहुत अच्छा लगा। क्या कहना चाहेंगे आखिर में जो आपको अभी देख रहे हैं?
देखिए, लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि जो ट्रस्ट डेफिसिट कई, कई बार होता है कि फायर सर्विस स्पॉट पे जल्दी नहीं पहुंचा या इनके गाड़ी में पानी नहीं था, लेकिन मैं बताना चाहूँगा it's a highly professional work.
हम्म
यहाँ पे जो हमारे जो हमारा जो अमला है, they get training from reputed institutions all over India. आप हम पे ट्रस्ट करें, आ, हम अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनसे बाखबर है। हमें पता है कि लोगों की जब प्रॉपर्टी जलती है हम उसको अपना मानते हैं, हमारा काम भी यही है, हमारा जो मोटो भी है वी सर्व टू सेव।
बिल्कुल।
लेकिन आ, लोगों से भी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि जैसे आप फायर टेंडर को देखें, उसको रास्ता दे, डे के टाइम पे कहीं पे रॉन्ग पार्किंग ना करें, क्योंकि ये खाली फायर की इमरजेंसी नहीं हो सकती है, there are other types of emergencies also, तो हमें उस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए।
ना करें, किसी और चीज़ मेडिकल इमरजेंसी भी हो सकती है। बिल्कुल
सो लोगों से ये गुजारिश रहेगी कि आप जो भी गैजेट्स वगैरह विंटर सीजन में यूज़ करें, आप उनका जुडिशियस यूज़ करें।
You should always follow the safety precautions and dos and don'ts, और जो advisories fire and emergency department issue करते हैं, आप उस पर अमल करने की जरूरत है।
बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखते रहिए News18 Jammu Kashmir Ladakh हिमाचल। आपसे अगले हफ्ते फिर बात होगी और बात होगी अहम। देखते रहिए News18। Stay tuned.